तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे आप अपना CIBIL Score check कर सकते हो, वो भी मुफ्त में। तो जैसे आप लोग पेटीएम की वेबसाइट को ओपन करोगे और एक क्यूआर कोड स्कैन करोगे अपने पेटीएम ऐप से, तो आपको आपका इक्विफैक्स का स्कोर मिल जाएगा, लेकिन सिबिल का नहीं। तो जैसे कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा कि भारत में ऐसी चार क्रेडिट एजेंसीज है जो आपके क्रेडिट स्कोर को मेंटेन करती है। सबसे पहले नंबर पे आती है ट्रांस यूनियन और सिबिल, दूसरे नंबर पे आती है एक्सपीरियन, तीसरे नंबर पे आती है इक्विफैक्स और चौथे नंबर पे आती है क्रिफ यानी कि सी आर I F. अब इन सब एजेंसीज में आपको आपका क्रेडिट स्कोर थोड़ा अलग अलग दिखाई दे सकता है, लेकिन इनमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ सिबिल का स्कोर महत्वपूर्ण होता है और एक्सपीरियंस स्कोर कम महत्वपूर्ण होता है। बैंक सारे एजेंसीज के डेटा को उतना ही महत्व देता है। तो भारत में कम से कम 20 से 30 वेबसाइट और ऐप्स है जहां पे आप अपना क्रेडिट स्कोर को मुफ्त में चेक कर सकते हो। पर दिक्कत यह है कि इनमें से काफ़ी सारे वेबसाइट पर आपका पर्सनल डेटा चोरी हो जाता है और उसके बाद आपको इतने सारे स्पैम कॉल्स आने लगते हैं कि पूछो ही मत। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे वेबसाइट या फिर ऐप्स बताऊंगा जिसकी मदद से आपको ये टेंशन नहीं रहेगा। अब इस पे आपको अपना पर्सनल डेटा तो शेयर करना होगा, लेकिन वो चोरी नहीं होगा जिसके कारण आपको ये स्पैम कॉल्स आते थे। अब ये वीडियो किसी भी तरीके से स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये सब मैं मेरे व्यक्तिगत अनुभव से बोल रहा हूँ और इन सारे प्लेटफॉर्म्स को हमने व्यक्तिगत रूप से इस्तेमाल किया है और टेस्ट भी किया है। तो आपका क्रेडिट स्कोर चेक करने के लिए हमारा सबसे पहला रिकमेंडेशन है ट्रांस यूनियन या फिर सिबिल की वेबसाइट। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले आपको आपके ईमेल आईडी के साथ यहाँ पे खाता खोलना पड़ेगा। उसके बाद आपको आपका मोबाइल नंबर डाल के एक ओटीपी आएगा और उसको वेरीफाई करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड दिखाई देगा। तो होम स्क्रीन पे आते ही आपको आपका CIBIL Score दिख जाएगा। अब सिबिल एक साल में एक फ्री डिटेल रिपोर्ट आपको देता है, यानी कि अगर आप पहली बार अपना CIBIL Score चेक कर रहे हो तो आपको एक फ्री डिटेल रिपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन अगर आप दूसरी बार डिटेल रिपोर्ट चाहते हो तो उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। अब आपका क्रेडिट स्कोर चेक करने के लिए हमारा अगला रिकमेंडेशन है वन स्कोर ऐप। अब जैसे आप इस ऐप के अंदर लॉगिन करते हो तो आपको आपका एक्सपीरियन और CIBIL Score दिखाई देगा। अब आमतौर पर आपको थोड़ा फर्क दिखाई देगा आपका एक्सपीरियन और CIBIL Score के अंदर, लेकिन ये कोई चिंता की बात है नहीं। और इसी के साथ साथ आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको एक्सपीरियन का एक डिटेल रिपोर्ट भी आ जाएगा। इस ऐप का सबसे बड़ा फायदा यह है कि वन स्कोर आपका पर्सनल डेटा किसी भी थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं करता है, तो आपको किसी भी तरीके की ऐड या फिर स्पैम कॉल नहीं आएंगे। अब जैसे कि हमने देखा था सिबिल में हम लोग सिर्फ एक रिपोर्ट जनरेट कर सकते थे फ्री में एक साल के अंदर, लेकिन वन स्कोर को मैं लगभग पाँच छः महीने से यूज़ कर रहा हूँ, तो इसमें अभी तक मैंने लगभग तीन रिपोर्ट तो जनरेट कर ही ली है और वो भी मुफ्त में। अब इसी के साथ साथ होम स्क्रीन पे आपको ये भी दिख जाएगा कि किस कारण की वजह से आपका क्रेडिट स्कोर कम है, तो ये जान के आप धीरे धीरे अपने क्रेडिट स्कोर के ऊपर काम कर सकते हो और उसको अच्छा बना सकते हो। अब फ्री में आपका CIBIL Score चेक करने के लिए हमारा तीसरा रिकमेंडेशन है विशफिन। अब इसमें आपको किसी भी वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है या फिर किसी भी ऐप को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, आपको आपका CIBIL Score सीधा आपके व्हाट्सएप पे आ जाएगा। इसके लिए आपको बस इतना करना है कि विशफिन के वेबसाइट पे जाके अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। अब इसके बाद विशफिन थोड़े से डिटेल्स आपके व्हाट्सएप पे ही वेरीफाई करेगा, जैसे कि आपका जन्म तारीख, नाम या फिर पैन कार्ड डिटेल्स। उसके बाद आपको आपका क्रेडिट स्कोर व्हाट्सएप चैट में दिख जाएगा। अब विशफिन आपके डेटा को किसी के साथ शेयर तो नहीं करेगा, लेकिन विशफिन से आपको कॉल आने की संभावना ज़्यादा है।
अब हमारा अगला रिकमेंडेशन है क्रेड। जैसे आप रजिस्टर करोगे क्रेड के अंदर तो आपको आपका क्रीफ और एक्सपीरियंस स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो क्रेड के बारे में हमें जो बात अच्छी लगी वो है उसका यूजर इंटरफेस। जब भी आप अपना क्रेडिट स्कोर चेक करने जाओगे तो पाँच छह बुलेट पॉइंट्स ऐसे आ जाएंगे कि आपको आपकी डिटेल रिपोर्ट देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको समझ में आ जाएगा कि किस कारणों की वजह से आपका क्रेडिट स्कोर कम है और कौन सी चीज़ों के ऊपर आपको काम करने की जरूरत है अपना क्रेडिट स्कोर अच्छा बनाने के लिए। अब क्रेड ऐप के अंदर आप ये भी देख सकते हो कि पिछले कुछ समय से आपके क्रेडिट स्कोर के अंदर कैसा बदलाव आया है और किन कारणों की वजह से आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा या फिर खराब हुआ। अब जैसे कि हमने बाकी सारे प्लेटफॉर्म्स के बारे में आपको बताया, क्रेड भी आपका डेटा किसी थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं करता, लेकिन क्रेड से आपको प्रमोशनल मैसेजेस या फिर कॉल आने की संभावना रहती है। अब आपका क्रेडिट स्कोर चेक करने के लिए हमारा आखिरी सुझाव है फ्री फ्रॉम पेटीएम। अब आप लोग बोलोगे कि पेटीएम कब से क्रेडिट स्कोर दिखाने लग गया, ये तो एक पेमेंट ऐप है। अब पेटीएम सिबिल स्कोर के अंदर काफी देरी से आया पर काफी अलग तरीके से भी आया है, क्योंकि पेटीएम में आप अपने क्रेडिट स्कोर को क्यूआर कोड स्कैन करके भी देख सकते हो। हम आपको ये इसीलिए बता रहे हैं क्योंकि पेटीएम का ऐप पहले से बहुत कंफ्यूजिंग है, तो उसके अंदर कुछ ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपको बस पेटीएम सिबिल स्कोर करके सर्च करना है और सबसे पहली लिंक आएगी उसको खोलना है। उसके बाद कुछ ऐसा क्यूआर कोड आपको दिखाई देगा, उसके बाद आपको जाना है आपके पेटीएम के ऐप के अंदर और उस, उसकी मदद से आपको इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है। और जैसे आप लोग स्कैन करोगे उसके बाद आपको आपका क्रेडिट स्कोर दिख जाएगा। तो पेटीएम पे आपका क्रेडिट स्कोर देखना आसान तो है ही, लेकिन और एक बात ऐसी है कि पेटीएम काफ़ी सारे लोगों के पास पहले से होता है, तो आपको किसी भी वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है या फिर किसी ऐप को डाउनलोड करने की भी जरूरत नहीं है। और पेटीएम की सुरक्षा भी काफ़ी अच्छी है और वो आपका डेटा भी किसी के साथ शेयर नहीं करता है, खासकर तब से जब से आरबीआई ने उसके ऊपर नज़र रखना शुरू कर दिया है। तो ये थे हमारे कुछ पांच रिकमेंडेशंस आपका क्रेडिट स्कोर फ्री में चेक करने के लिए। अब हमें पता है कि काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स है आपका क्रेडिट स्कोर फ्री में चेक करने के लिए, लेकिन हमें उनमें कुछ ना कुछ इशू लगा ही है। बाकी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बता सकते हो कोई और प्लेटफॉर्म है जिस पे आप जाके अपना क्रेडिट स्कोर फ्री में चेक कर सकते हो। तो, तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए।